कि दोस्तों यह हमारा जाल देखो कि उधर चुग रहे हैं सबको वुतर फिट हैं मस्त मौझ मस्ती से कि आज मैं आपको एक ऐसी इंफोर्मेशन दूंगा जो किसी ने पूरे यूट्यूब चैनल पर बताई नहीं होगी भाई जो इस मोसम में जैसे बारिस पड़ रही ए और बारिस का मोसम हो रहा कवूधर को हरी भी बीटों की बीमारी लग जाती है ग्रीन भीट माने लग जाते हैं सके पहली डोस दो गया आप उसी में कभूतर 60 परसेंट रिकवर हो जाएगा और यह तीन दिन देने लगता तीन से चार दिन दे दो उसके बाद में देने की जुरुत नहीं है कभूतर ओटोमेटिक ठीक हो जाएगा ठीक है भाई बता रहा हूं ठीक है भाई देखो यह है ओक्सी टेटर साइक्लिन इंजक्सन नहीं है जहां गाय बहेंसों की दवाई मिलती है वहीं मिल जाएगा नॉर्मली मिल जाता कोई दिक्कत नहीं है यह 100 ml का इससे कम कभी लेना चाहो तो वह भी ले सकते हो मेरे पास 100 ml क भाई है और एक सिरेंच आती है कि अग्याय के लियर अग्याय के ले लें तीन अमल की ले मेरे पास तो 3 ml की तो मैं 3 ml की से बता रहा हूं ठीक है भाई आपको इस इंजक्शन में से ऐसे फुई लगी रहने देनी है जैसे लगी पीए और इस मेंसे इसकी दवाई कीजनी है यहां तक बस तीन डंडे ले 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 इससे जादे नहीं लेनी है और कभूतर को दाना पानी चुगाने के बाद सीधे उसके मुझ में दे दे इसकी सुई निकाल ले ये कभूतर के मुझ में डाल के सिरिंच और दे दे ठीक है भाई इसमें टैबलेट भी आती है पाउडर भी आते है में इसको टाइंटा ओना हूं जाताह हुआ यूस्पुल नहीं तो कभूत्र को रिकवर में 20 कि lint और हुझे। वह उसमें काम करता है कि अनम अगर आपके जादी के उतर ग्रीन बीट अगर मार रहे हैं तो चार से पांच दिन दो लीटर पानी में डेड़ चमच दो चमच मिला दो रोज डेली पांच दिन तक का कोर्स होता उसका उससे अराम मिल जाता लेकिन यह हैंट टो हैंट का जुग करें सब्सक्राइब करें चैनल को फोलो करें ताकि मैं और आफ के लिए और अच्छी वीडियो बना सकूँ अब सुक्रिया भाई